Hey guys, this is Aarti, you welcome to Learn Lively. तो दोस्तों, आज मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ एक weight loss डिनर की रेसिपी, जिसे आप चाहें तो लंच में भी ले सकते हैं। ये लो इन कैलोरी है, हाई प्रोटीन है और साथ ही साथ ये हम सभी के बजट में है। तो ये जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये 2 लोगों के लिए परफेक्ट है। अगर आप थोड़ा बहुत एडजस्ट करते हैं तो 3 लोग इसमें खा सकते हैं। इस पूरी रेसिपी में कैलोरीज है अराउंड 315 और अगर आप 2 लोगों के साथ इसे शेयर करते हैं, अगर 2 लोग खाते हैं तो पर पर्सन इसमें जो कैलोरीज आएंगी वो है 157 कैलोरी। और सबसे अच्छी बात, इसमें जो प्रोटीन की मात्रा है वो आपको 26 ग्राम तक मिल जाएगी। तो आइए मैं आपको बताती हूँ ये फटाफट टेस्टी सी हेल्दी सी रेसिपी को कैसे बनाना है। ये हर कोई बना सकता है और इसे हर कोई खा भी सकता है। तो सबसे पहले हमें लेना है पानी एक बर्तन में, करीब 3 कप तक पानी आप इसमें ऐड कर लें। गैस की फ्लेम को हम एकदम हाई करेंगे और पानी को हम अच्छे से बॉईल हो जाने देंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे पानी में अच्छा उबाल आ गया है। अब हमें इसमें ऐड करनी है अपनी मेन इंग्रेडिएंट जो है वो है ये soya chunks, जिसे हम सोयाबीन बोलते हैं। ये high in protein, high in fibre होता है, साथ ही साथ ये लो इन सैचुरेटेड फैट होता है, कोलेस्ट्रॉल फ्री होता है, लैक्टोज फ्री होता है और ये एक गुड सोर्स माना जाता है ओमेगा 3 फैटी एसिड्स का। तो इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स की भी मात्रा भरपूर पाई जाती है। तो सोयाबीन को हमें अच्छे से पकाना है। आपको 4 से 5 मिनट तक इसको हाई फ्लेम पर इस तरीके से बॉईल करना है। इससे क्या होगा कि सोयाबीन अच्छे से पक जाएगी। अगर आपकी सोयाबीन अच्छे से पकी नहीं है तो ये रेसिपी हमारी अच्छी नहीं बनेगी। तो यहाँ पे सोयाबीन को बॉईल करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसे आपको बॉईल करने में करीब 4-5 मिनट लगेंगे, ये अच्छे से अंदर तक बॉईल हो जाएगा। तो यहाँ पे सोयाबीन जो है अच्छे से बॉईल हो चुकी है। गैस की फ्लेम को हम बंद करेंगे। तो अगर आपके पास ज़्यादा टाइम हो तो आप इसी में इसको ठंडा होने दीजिए, अगर कम टाइम हो तो आप इस तरीके से इसको निकाल लीजिए और दूसरी एक प्लेट या बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर लीजिए और इसको पंखे के नीचे रख के आप तुरंत ठंडा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको अलग कर लेती हूँ और इसे ठंडा होने देंगे। तो सबसे अच्छी बात इस रेसिपी की ये है कि हमें सारी चीज़ें ईजिली मिल जाएंगी, ये सब हम सभी के घर में होता है। तो यहाँ पे एक प्याज मैंने ली है, एक टमाटर, एक शिमला मिर्च, लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, सोयाबीन वहाँ पे ठंडी हो रही है, हरी धनिया और ये है कुछ मसाले। इनका कैसे प्रयोग करना मैं आपको बताऊँगी। तो यहाँ पे हमें प्याज को रफली चॉप्ड करना है, इस तरीके से स्लाइसेस में इसको कट कर रही हूँ मैं, और इसी तरीके से मैं टमाटर भी कट करूँगी। तो सबसे पहले मैं सब्जियों को कट कर लेती हूँ। तो हम शिमला मिर्च को कट करते वक्त इसके बीजों को निकाल देंगे और यहाँ पे शिमला मिर्च को भी मैं इस तरीके से लंबा लंबा ही कट कर रही हूँ, पतला पतला। तो एक शिमला मिर्च में करीब 15 कैलोरीज़ हैं और यहाँ पे जो मैंने टमाटर लिया है उसमें 25 कैलोरीज़ हैं और जो प्याज है उसमें है 28 कैलोरीज़। तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो उसे शेयर किया कीजिए और लाइक किया कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आगे और भी ऐसी रेसिपीज़ लेकर आने वाली हूँ।
तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सब्जियों को कट कर लिया। अब हमें क्या करना है, एक जार लेना है और इस जार में हमें ट्रांसफ़र करना है अदरक, लहसुन। यहाँ पे आप अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की क्वांटिटी अगर थोड़ी ज़्यादा रखते हैं तो ये ज़्यादा टेस्टी बनता है, क्योंकि हम इसमें सोयाबीन का इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसमें लहसुन अदरक बहुत ही अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैंने करीब 9-10 कलियाँ लहसुन की ली थी। हरी मिर्च मैं ले रही हूँ अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग 7-8, और थोड़ा सा अदरक मैंने लिया है। इनको हम पहले ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल मैंने नहीं किया है। अब हमें क्या करना है, जो हमने सोयाबीन को रखा है इसको हमें लेना है और इसको पूरा नहीं, हम थोड़ा सा सोयाबीन बस इसमें ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हम सोयाबीन को हल्का सा स्क्वीज़ कर लेंगे, ये ठंडा हो गया है। और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ करीब 2 मुट्ठी सोयाबीन मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और इसको भी हम हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे सोयाबीन के साथ मैंने इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। करीब 20-30 सेकंड लगे होंगे इसको ग्राइंड करने में। तो यहाँ पे ये जो बची हुई सोयाबीन है इसको हम पहले स्क्वीज़ कर लेते हैं, इसका जो पानी है वो हम निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से आप हाथों से दबा के इसको निकाल लीजिए पानी को। तो यहाँ पे हमें एक कढ़ाई लेनी है और इसमें ऐड करना है ऑयल। तो मैं यहाँ पे कैनोला ऑयल यूज़ कर रही हूँ, करीब 2 छोटा चम्मच मैं ऑयल ले रही हूँ यहाँ पे। तो अभी आप चाहें तो डायरेक्ट इसमें प्याज ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे एक तेज़पत्ता ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो जीरा भी ऐड कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट प्याज को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे हल्का सा हम तेज़पत्ते को तेल में स्टर कर देंगे। और अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ ये प्याज। प्याज को हम अच्छे से 1 मिनट तक फ्राई कर लेंगे मीडियम टू हाई हीट पर। हल्का सा हमें बस इसका कलर चेंज करना है, बहुत ही गोल्डन ब्राउन आपको अनियन को नहीं करना है। तो यहाँ पे 1 मिनट तक मैंने प्याज को फ्राई किया है। आप देख सकते हैं प्याज थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे जो सोयाबीन हमने स्क्वीज़ करके रखा है, इसको हल्का सा इसको हम तेल में इस तरीके से स्टर कर लेंगे। तो यहाँ पे भी मैंने गैस की फ्लेम को हाई रखा है। हाई फ्लेम पर मैं 30-40 सेकेंड तक सोयाबीन को प्याज के साथ फ्राई करूँगी। लगातार आपको चलाते रहना है, चलाना मत छोड़िएगा, अदरवाइज़ सब्जियां जल जाएंगी। तो यहाँ पे मैंने इसको 1 मिनट तक फ्राई कर लिया है। गैस की फ्लेम को लो करेंगे और अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाले। तो मसाले बहुत ही सिंपल से ऐड कर रही हूँ। आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, 1/4 चम्मच हल्दी, और अगर आप चाहें तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं भुना हुआ जीरा का पाउडर और काली मिर्च, लेकिन मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच है ये चाट मसाला। इससे बहुत ही बढ़िया चटपटा फ्लेवर आ जाएगा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे ये जो हमने ग्राइंड करके रखा है सोयाबीन, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन को। इस तरीके से आप ये पेस्ट ज़रूर बनाइएगा, थोड़ा सा इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाता है और इसे कोई भी खाकर नहीं कहेगा कि ये weight loss वाला खाना है, इतना ज़्यादा टेस्टी और अच्छा लगता है खाने में ये। तो अभी हम इसको लो फ्लेम पर पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को अभी आपको लो रखना है, हाई मत कीजिएगा। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब हमें क्या करना है, इस जार में पानी लेना है, करीब 2 चम्मच तक पानी आप ले लीजिए और इस तरीके से सब कुछ मिक्स करके आप ये पानी इसमें ऐड कर दीजिए।
और अभी भी हमें गैस की फ्लेम को लो रखना है। लो फ्लेम पर हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी ऐड करने से क्या होगा कि हमारे मसाले अच्छे से पक जाएंगे और जितना भी मसाले का अरोमा है, फ्लेवर है, वो हमारे सोयाबीन में अच्छे से आ जाएगा। खाने में बेहद टेस्टी लगेगा। अगर आप चाहें तो यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं, लेकिन हरी मिर्च से ही बढ़िया तीखा हो जाएगा अगर आप तीखी मिर्च ऐड कर रहे हैं तो। मैं अपनी weight loss diet में ज़्यादा मसाले प्रेफर नहीं करती हूँ और किसी को भी अपनी diet recipes में ज़्यादा मसाले नहीं खाने चाहिए। तो अब हम क्या करेंगे, इसको लो फ्लेम करके कवर कर देंगे करीब 2 से 3 मिनट के लिए। तो यहाँ पे पूरे 3 मिनट हो गए, इसको ओपन करते हैं। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से सोयाबीन यहाँ पे पक चुकी है और बहुत ही प्यारी से खुशबू आ रही है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो बाकी की हमारी सब्जियाँ कटी हुई हैं, इनको हमें इसी तरीके से ऐड करना है, तभी ये सोयाबीन में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। अब हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया। धनिया की क्वांटिटी आप थोड़ी सी ज़्यादा रखिएगा, थोड़ी सी मैं यहाँ पे बचा रही हूँ गार्निशिंग के लिए। ऐड करेंगे सॉल्ट, मैं यहाँ पे पिंक सॉल्ट यूज़ कर रही हूँ। और थोड़ा सा मैं ऐड करूँ यहाँ पे क्रश्ड ब्लैक पेपर। इन सबको पहले हम लो फ्लेम पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कि सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई। अब गैस की फ्लेम को हाई करेंगे और हाई फ्लेम पर हम इसको 3 से 4 मिनट तक पकाएंगे। तो हम इसको हाई फ्लेम पर फ्राई करते वक्त लगातार चलाते रहेंगे, चलाना आप मत छोड़िएगा। अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे 3 से 4 मिनट हो गए, हमारे टमाटर और ये जो कैप्सिकम है ये थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं। तो बस हमें इसको इतना ही पकाना है। I hope कि आपको ये मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। और एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको यहाँ पे ये भी बताना चाहूँगी, आप इसको इस तरह से तो खा ही सकते हैं या फिर आप अपने साथ कोई सैलड रख लीजिए, क्योंकि हमने इसमें सब्जियाँ बहुत ही ऐड करी तो आप इसको इस तरह से खा सकते हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि आप इसे फुल्का या रोटी के साथ भी खा सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बस अब गैस की फ्लेम को मैं बंद कर रही हूँ। आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो, हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपको जल्द मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then eat happy and stay happy. Bye bye, take care.